गुड मॉर्निंग बच्चों, this is Santosh, Santosh from super 60 education hub. आज आपके सामने मैं एक ऐसे गंभीर मुद्दे के साथ हूँ जिस मुद्दे पर मैं भी अपनी राय रखना चाहता हूँ कि वास्तव में हमारी सोच क्या है। ये राय मैं रखना चाहता हूँ इस चीज पे कि सरकार जो बेरोजगारों के प्रति एक कहते हैं ना अनदेखापन प्रदर्शित कर रही है, अर्थात सरकार को कोई भी चिंता नहीं है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, बेरोजगार बढ़ते जा रहे हैं, वो फ्रस्ट्रेशन में सुसाइड करने के लिए मजबूर होते जा रहे हैं, लेकिन इस अंधी सरकार पे वास्तव में इसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। मैं अंधी सरकार इसलिए कह रहा हूं क्योंकि तमाम चीजें करने के लिए इनके पास समय है, तमाम फैसिलिटीज देने के लिए इनके पास समय है, तमाम तरीके की जो उल जुलूल के कार्य हैं वो सभी करने के लिए इनके पास समय है, लेकिन बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, बेरोजगार बढ़ते जा रहे हैं, उनके अंदर निराशा, डिसअपॉइंटमेंट बढ़ती जा रही है, इन पर ध्यान देने के लिए इनके पास कोई समय नहीं। मैं पर्सनली मोदी जी का समर्थक रहा हूं उनकी नीतियों को लेकर के, लेकिन मैं बहुत लंबे समय से सोचता रहा हूं कि अब वो कहीं कहीं परिवर्तन ले आएँगे, अब परिवर्तन ले आएँगे, लेकिन बच्चों अभी तो बहुत अति होती जा रही है। तमाम चीजें देख करके ऐसा लग रहा है कि वो सारी चीजों पे कार्य कर रहे हैं, उनका एक बार लेकिन ध्यान ही नहीं जाता है कि जो बेरोजगार हैं वो कहां जा रहे हैं, उनके ऊपर क्या बीत रही है, वो लोगों से क्या करवाना चाह रहे हैं, क्या वास्तव में जैसा कि पहले नहीं लगता था, क्या वास्तव में लोगों से पकौड़ा ही तलवाना चाह रहे हैं क्या? ये गलत है। कहेंगे उनको इस पर सोचना होगा और नहीं सोचेंगे तो फिर लोग सोचेंगे और लोग सोचेंगे तो शायद मोदी जी या योगी जी सोचने लायक नहीं रह जाएँगे। उनको कहीं न कहीं यह विचार करना होगा कि ये जो बेरोजगारों की फौज खड़ी हो रही है, कल यही फौज उनके कहीं न कहीं पतन का क्या बनेगी, कारण बनेगी। क्योंकि जब इंसान के अंदर निराशा का, कहते हैं ना, निराशा की मात्रा बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, तो कहीं न कहीं वो सोचने को मजबूर होता है कि या तो वो मरे या मारे। तो फिर कहीं न कहीं ये स्थिति जो है वो घातक होगी और आगे इस सत्ता के पलट जाने के लिए कहीं न कहीं ये दोनों लोग या इनकी व्यवस्था जो है वो जिम्मेदार होगी। तो कहीं न कहीं अभी भी समय है, अभी भी समय है इन दोनों लोगों के पास कि सोचें। और बहुत बार ऐसा होता है बच्चों, जैसे मेरी अपनी पर्सनल जो थिंकिंग है, मैं सोचता हूं कि इतना बड़ा संसाधन है, इतनी सारी चीजें हैं, लेकिन क्या एक एसएससी या रेलवे के लिए उनके पास इतना बड़ा साधन नहीं है कि वो सही समय पे परीक्षाएँ करा सकते हो, सही समय पे रिजल्ट्स दे सकते हो, सही समय पर बच्चों की नियुक्तियाँ हो सकती हो? इसके लिए इनके पास समय नहीं। यानी बाकी सभी काम करने के लिए आपके पास समय है। आप कहे जाते हैं आप बहुत बड़े रणनीतिकार हैं, आप कहे जाते हैं आप जमीन से जुड़े नेता हैं, तो बच्चों का वो दर्द आपको नहीं दिखाई देता है। जो बच्चे फ्रस्ट्रेशन में सुसाइड करने के लिए मजबूर हो रहे हैं, आपको दिखाई नहीं देता है। उस पर कोई कार्य आपने किया आज तक? क्या आपने एसएससी के चेयरमैन से या भ्रष्ट चेयरमैन से आपने पूछा कि वो क्यों इस तरीके के एग्जाम्स कराते हैं जिन एग्जाम्स का रिजल्ट या तो उन्हें नहीं देना होता है या देना होता है तो बच्चों को बिल्कुल निराश करने के बाद देना होता है। एनटीपीसी का पेपर आज तक नहीं हुआ बच्चों, डेढ़ साल के आसपास होने को है, लेकिन उसका कोई सुराग नहीं। आपने बच्चों से फीस ले लिया, फॉर्म की फीस ले लिया पांच सौ रुपए, और आप तमाम उस पर दलील दे रहे हैं। क्या ये दलील देने के लिए आपको सब लोगों ने यहां पे बैठाया है? नहीं, सरकार की जिम्मेदारी है चीजों को समझना और समझ कर पे उन, उन पर कार्यवाही करना, लेकिन कहीं न कहीं मोदी जी इस पर पीछे हो रहे हैं। वो उन चीजों पे अपना कदम नहीं दे रहे हैं जहां वास्तव में उन्हें कदम अपना बढ़ाना चाहिए। आप चीजों को प्राइवेट करते जा रहे हैं तो कहीं न कहीं नौकरियों की संख्या घटेगी, हमको पता है, लेकिन जो वास्तविक हैं, जो लोग उसके योग्य हैं, वो लोग तो पाने चाहिए ना। लेकिन सारे लोग तमाम चरण उन्हें गुजरने होते हैं, हाई कोर्ट से लेकर के सुप्रीम कोर्ट से लेकर के धरना प्रदर्शन, प्रदर्शन से लेकर के लाठी चार्ज तक का प्रदर्शन, ये सारी चीजें बच्चों को झेलनी होती है। क्या इसलिए आपको बैठाया गया? नहीं मोदी जी, आपको इसलिए बैठाया गया क्योंकि हमारे जैसे लाखों करोड़ों लोगों के मन में अपेक्षाएं थीं कि व्यवस्थाएं बदलेंगी, चीजें वैसी नहीं होंगी जैसे होती थीं, लोगों के प्रति एक नेग्लिजेंस की भावना नहीं होगी। आप सोचेंगे कि अब सब कुछ अच्छा हो। आप न दीजिए हमको बुलेट ट्रेन, आप न दीजिए हमको तमाम सपने, लेकिन जो हैं उन्हें कम से कम दुरुस्त करके देने की क्या करें आप, कोशिश करें। तमाम अपेक्षाएं आपसे, इन अपेक्षाओं पे खरा उतरिए मोदी जी, नहीं उतरेंगे तो आपको लोग उतारने के लिए क्या हो जाएंगे, मजबूर हो जाएंगे। और ये मैं बहुत भारी मन से कह रहा हूं कि आपको लोग उतारने के लिए मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि आपका अभी वास्तव में कोई विकल्प नहीं है। यहां जितने हैं वो सारे बाकी लल्लू पंजू हैं, कोई विकल्प नहीं है। लेकिन विकल्प न होने की वजह से ऐसा नहीं होगा कि आप गलत करते रहें और हम लोग या सारे जो बेरोजगार युवा हैं वो उसको कहीं ना कहीं बर्दाश्त करते रहें। आपके पास तमाम एग्जाम्स कराने के लिए समय है, आपके पास तमाम चीजें कराने के समय है, लेकिन आपके पास मॉल खोलने का समय है, आपके पास तमाम चीजें खोलने का समय है। कभी आपने एक बार कहा कि जो प्राइवेट टीचर्स हैं, जो प्राइवेट कोचिंग्स हैं, इस तरीके के जो चलते हैं लोग, वो कैसे सर्वाइव कर रहे होंगे? एक बार आपने सोचा? कभी आपने मन की बात में उनकी बात की? क्या कभी आपने हमारे मन की बात जानने की कोशिश की? नहीं की। मेरे पास तमाम टीचर्स के कॉल होते हैं जो कहते हैं सर हम लोग को कहीं कहीं मूवमेंट चलाना चाहिए, आंदोलन चलाना चाहिए, सरकार को बताना चाहिए जो टीचर्स प्राइवेट हैं उनके बारे में क्या कर रहे हैं, जो कोचिंग चलाते हैं, जो कंप्यूटर सेंटर्स चलाते हैं उनके बारे में क्या कर रहे हैं। मैं उनको क्या जवाब दूं, कौन सा जवाब दूं उनको कि आपके पास ये सब सोचने का समय नहीं, आपके पास संडे को बस मन का, मन की बात करने का अवसर है। उस मन की बात में वास्तव में मन की बात करें, युवाओं के मन की बात करें, उनकी बेरोजगारी की बात करें, वो क्या सोचते हैं उनकी बात करें, न कि आप केवल मोर को दाना खिला करके ये दिखाने की कोशिश करें कि आप बहुत बड़े प्रकृति प्रेमी हैं। ऐसे प्रकृति प्रेम को कूड़े पर रख दीजिए, किसी काम नहीं आएगा यदि वो युवाओं के अंदर फ्रस्ट्रेशन क्या कर रहा होगा, उत्पन्न कर रहा होगा। तो अभी भी अपेक्षा है मोदी जी, सीखें, समझें चीजों को, नहीं तो आगे आपके लिए बहुत बहुत मुश्किलें आनी चाहेंगी, बहुत मुश्किलें आ जाएंगी। इसलिए अभी ध्यान दीजिए, आप ध्यान दीजिएगा मोदी जी।